नमस्ते फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे किचन में। इस टाइम नवरात्रि व्रत चल रहे हैं और हमें एक ऐसा नाश्ता चाहिए जिसे खाने के बाद पूरे दिन एनर्जी महसूस हो और भूख ना लगे। तो मैं आपके लिए ऐसी ही एक बहुत ही यूनिक तहरी की recipe लेके आई हूँ, आलू sabudana ki tahari, जिसे आप बना के खाएंगी तो पूरे दिन आपको भूख नहीं लगने वाली है। चलिए देख लेते हैं। ये मैंने दो आलू मीडियम साइज़ के छोटे-छोटे कट करके ले लिए हैं और ये मूंगफली मैंने भिगा के और उसको उबाल के अच्छे से ले ली है और साथ में हरा धनिया, टमाटर, हरी मिर्च और साबूदाने को भिगा के ले लिया है। गैस पे रखेंगे एक कढ़ाई। अगर आपके पास नॉन स्टिक कढ़ाई हो तो और भी बढ़िया है, नहीं तो किसी भी कढ़ाई में इसे बनाया जा सकता है। डालेंगे एक से डेढ़ चम्मच घी या जो भी आप तेल व्रत में खाती हूँ वो डाल लीजिएगा। और जब घी गर्म हो जाए तो सबसे पहले हम डालेंगे एक छोटी चम्मच ये है जीरा। जीरा को सबसे पहले हम डाल देंगे। जब जीरा चटक चटकने लगेगा तो उसी टाइम पे हम करी लीव्स को तोड़ के डाल देंगे और साथ में डाल देंगे जो हमने कट करके आलू रखे थे ना, उसको डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि घी चारों तरफ इसके लिपट जाए और बहुत ही अच्छा फ्लेवर आए इसका। और इसको क्या करेंगे हम ढक के दो से तीन मिनट लो फ्लेम पे इसको कुक करेंगे ताकि आलू जो है अच्छे से पकना स्टार्ट हो जाए। ये देखिए, ये आलू बिल्कुल अच्छे से पकना स्टार्ट हो गया है। थोड़ा थोड़ा सा गोल्डन कलर इसका आने लगा है। ऐसे अब हम खोल के इसको खुला करके और इसको अच्छे से हम गोल्डन कलर या क्रिस्पी कर लेंगे, यानी 80% ये कुक हो जाए इतना हम इसको पका लेंगे फ्रेंड्स। इसके बाद हम डालेंगे इसमें ये दो मीडियम साइज़ के टमाटर हैं, क्योंकि मैं दो लोगों के लिए बना रही हूँ। आप एक लोग के लिए बनाइए तो एक टमाटर डालिएगा। उसमें हम एक टमाटर डाल देंगे, साथ में डालेंगे स्वाद के हिसाब से हरी मिर्च। ये दो हरी मिर्च मैंने काट के डाली है। साथ में डालेंगे हमने जो मूंगफली उबाल के रखी थी ना, उसको भी इसमें डाल देंगे। अपनी इच्छा अनुसार आप जितना चाहे उतना डाल सकती हैं। और साथ में डालेंगे व्रत में खाने वाला नमक। डालने के बाद हम इसको थोड़ी देर के लिए, यानी एक मिनट के लिए लगभग ढक के इसको कुक करेंगे ताकि जो टमाटर हमने डाला है थोड़े से सॉफ्ट हो जाए। बहुत ज़्यादा इतने में सॉफ्ट नहीं होंगे, लेकिन थोड़े से सॉफ्ट हो जाएंगे। ये देखिए बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं ये। अब इसको हम क्या करेंगे, मिक्स कर देंगे अच्छे से। अभी तक हम खुला ही पका रहे हैं, अब इसको ढकने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब उसके बाद हम डालेंगे कट करके जो हमने धनिया रखी थी ना, इस टाइम पे आप डालेंगे ना तो फ्लेवर बिल्कुल अच्छे से आलूओं के अंदर चला जाता है। इसको मिक्स करने के बाद हम डालेंगे sabudana जो हमने भिगा के रखा था। इसको कुक होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है फ्रेंड्स, इसलिए हम इस टाइम पे sabudana डाल रहे हैं और इसको हम अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। ये देखिए मैंने सारा sabudana यूज़ किया है, ये एक छोटी कप के बराबर sabudana था।
और इसको हम खुला ही कुक करेंगे, अच्छे से मिक्स करते हुए दो से तीन बार मिक्स करेंगे। देखिए बिल्कुल खिला खिला लग रहा है ना, बहुत ही खिला खिला बनता है फ्रेंड्स। अगर आप काली मिर्च खाती हो तो इस टाइम पे काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकती हैं। मैं नहीं, मैंने नहीं डाला है, लेकिन आप अगर खाती हो तो आप ज़रूर डाल लीजिएगा, उससे टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। ये देखिए तीन से चार मिनट कुक करने के बाद बिल्कुल खिली खिली तहरी बन के तैयार है। ये देखिए बिल्कुल खिला खिला लग रहा है ना। देखिए सारे जो साबूदाने के दाने हैं ना बिल्कुल खिले खिले हो गए हैं या ट्रांसलूसेंट हो गए हैं। अब गैस को करेंगे बंद और इसमें हम डालेंगे आधा नींबू का रस। या आपको खट्टा पसंद है तो आप एक भी डाल सकती हैं, छोटा नींबू हो तो। फ्रेंड्स अगर मेरे चैनल पे पहली बार आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो आपको हेल्पफुल लग रही हो तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और लास्ट में लिख के ज़रूर बताइएगा कि आपको ये recipe कैसी लगी। ये देखिए चलिए सर्व कर लेते हैं। ये देखिए लग रहा है ना बहुत ही यमी और डिलीशियस। ये बहुत ही अच्छी recipe है फ्रेंड्स, एक बार आप ज़रूर इसको ट्राई करिएगा, आपको ज़रूर पसंद आने वाली है। इस नवरात्रि इसे ज़रूर बना के खाइएगा, आपको पूरे दिन भूख नहीं लगेगी। ये देखिए एंजॉय करिए फ्रेंड्स।